अजज मैं तो हनू इक सवाल देके शुरुआत करना चाहांगा सारे लोको एक सादन है जिसने सब तो वद लोकानू मारया है कोई अंदाजा लगाएगा जे तुसी कहा कि जिस हथ्यार ने सब तो वद लोकानू मारया है ए है जीव तत तुसी सही जवाब दिता जिहा लगदा है कि सादे सीयों दे मेंब्राले हल ना होन वालियां कोई बुजारता नहीं हन क्योंकि तुसी परमेश्वर तो बुद्धी प्रापत कीती है इसलेई तो हनू जल्दी जवाब मिल जान्दा है दरसल जीव ही है जिसने सब तो वद लोकानू मारया है इसलेई सानू अपनी जीव नल सावदान रहेना चाहिदा है है ना सवर्गी पिता अते सवर्गी माता ने सानू अजहे शबद बोलना सिखाया है जो दुजया लई वदिया होन अते लगातार तनवाद देन वाले होन इसलेई अज आओ असी उपदेश से लेख मनुख जो बीजदा है उही वड़ेगा नाल परमेशवर्दे वचंदा अध्यान करिये जे जीब सब तो वद लोका नू मार दी है ता सब तो वद लोका नू की बचा सक्दा है फिर तो ए जीब होवेगी जेकर इस दी सही टंगनाल वर्टों कीटी जावेता की धो तारी तल्वार नाम दी समीकरन नहीं है चाकू वर्गे साधन ते विचार करो जदो इसदी दुरवर्तों कीती जान्दी है तर एक इसे नू बहुत नुकसान पोंचा सकदा है फिर वी जदो इसदी सही टांगनाल वर्तों कीती जान्दी है तढ़ एक कीम्ती साधन बन जानदा है जो पौश्टिक पोजन परदान कर सकदा है इस तरह जदो इसदी वर्तों सकारात्म को देश ले कीती जानदी है तढ़ एक बहुत मतव पूरन साधन बन जानदा है हाला कि जेकर इसदी गलत तांगनाल वर्तों कीती जानदी है तुसी तो खा ना खाओ, प्रमेशुर थठ्यान विच नहीं उड़ाईदा क्योंकि मनुख की वड़ा है मनुख जो कुछ बीजदा है सो यो वड़ेगा पी जहड़ा अपने सरीर लेई बीजदा है और सरीरों विनासनू वड़ेगा अते जहड़ा आत्मा लेई बीजदा है ओ आत्मा तो सदीपक जीवन वड़ेगा अते पले आई कर दे आसी अकना जाए क्योंकि जे होसलान ना हारिये ता वेले सिर वड़ाँगे जे असी चंगा बीजदे हां ता असी चंगा नतीजे वड़ाँगे जे कर सी बुराई बीजांगे ता सी बुरे नतीजे वड़ाँगे अते जे कर सी चंगे शब्द बीजदे हां ता सी कुझ चंगा वड़ाँगे की परमेशवर सानु ए सिख्या के मनुख जो बीजदा है ओ ही वड़ेगा इसलेई नहीं सिखाऊंदे हन क्योंकि ये मनुख जाती नू बचौनदा एक जरूरी हिस्सा है इसनू सिर्फ एक चंगी सिख्या दे तौर ते मन दे होए नैतिक दरिश्टी कोन तो देखन दे बजाए इसनू परमेश्वर द्वारा दिते गए हुकम दे रूप विच समझना चाहिदा है क्योंकि मनुख ठीक उही वड़दा है जो बीजदा है इसलेई या जाओ असी अपने आप बारे सोचिए मैं अपने परिवार विच चर्च विच अते अपने समाजिक जीवन विच मनुख जाती दी मुक्ती लेई किन्ने बीज बीज़े हन एक जही चीज है जिस्ते सानू विचार करन दी लोड़ है कुझ लोग सोच सक्दे हन मेरे गवांडी या ते मेरे विच कल लड़ाई होई इसलिए मैं कई वार उसुते उंगली चक्की ए यकीनी तोर ते के हो जहा नतीजा लेएगा जे तुसी तिन वार अपनियाँ गल्यान चक दे हो ता ए तिन वार बंदूग चलाउन दे बराबर है जे तुसी हर दिन अपने आप बारे सोच दे हो ता अपने आपनू पुछो अज मैं किनीवार बंदूग चलाई मैं अपने परिवार गवांदियाँ ते समाज लेए खुश्खबरीदे किनने बीज बीजे हन फिर अपने आपनू याद दवाओ कि जो सी बीजा है उसना की होवेगा समाँ उन्ते असी ओ वड़ांगे इसलेए खुश्खबरी सिर्फ बाइबल दिया कुछ आयता नू जानना नहीं है सगो परमेशवर्दे हुकम तू अपने गवांडी नाल अपने जेहा प्यार करदा पालन करदे होए दुजेया नाल प्यार रखना भी है पावे कोई व्यक्तिय जीही गल कहनदा है जो साड़े माननू साठ पहुंचाओं दी है ता असी जवाब दे सक्दे हाँ सोचो श्रीमती जोनस ने जो कहा ओ सही है मैं पहला अपने आपनू इस तरह नहीं देख्या सी मैं इस विच सुदार करंदी कोशिश करांगा जेकर असी अजिहा करदे हां तो व्यक्तियते में दोवे बचाए जावांगे साड़े रोजाना जीवन विच असी अजिहिया स्थित्यांदा सहमना करदे हां बेशक चर्च विच जो हुंदा है उस विच भी एगल लागू हुंदी है मेरा वन्ना है कि सानू मेंबर विच कार खुशियते शुकर गुजारी दे बीज बीजन दा अब्यास करंदी लोड है सवरग दे राजदा रस्ता जिस्ते सी चाल रहे हां उस दी तुलना तिन हजार पांच सो साल पहला इस्राइलियां दे कनान विच प्रवेश करंदे रस्ते नाल कीती जा सक्दी है रस्ते विच अपने दुश्मना दिया तल्वारा नाल मारे जान दी तुलना विच ज्यादा इस्राइली अपने ही शब्दा दे कारण मर गए ये पर छावा साड़े ले एक सबकदा काम करदा है जे असी अपनी तिखी जुबान दी समझदारी नाल वर्तों करिये तासी मनुख जाती नूँ बचा सकदे हाँ पर जेकर इस दी दुरवर्तों कीती जावे तासी बहुत नुकसान पहुंचा सकदे हाँ आओ एक वार फिर इस मामले बारे सोचिये एक वार बीज खिंड जान तो बाद पिछे नहीं मुड़या जा सकदा किरपा करके इन ना सोचो के सिरफ बाइबल नूँ खोल के असी खुशखब्री नूँ पूरा कर रहे हाँ बेशक एक खुशखब्रीदा हिस्सा है पर जदो असी परमेशवर्दियां सिख्यावानू अपने रोजाना जीवन विच अमल विच लेओं दे हाँ तासी खुशखब्रीदे बीज बीज रहे हाँ जे असी परमेश्वर्दियां सारियां सिख्यावादा पालन करदे हां अते सानू सौंपियां गईयां पुमिकावानू पूरा करदे हां तक कि असी सारे सवरग नहीं जा सकदे जेकर परमेश्वर ने कहा कि अजेहा हो सकदा है तासी सारे सवरक दे राज विच जा सकदे हां कुझ लोग पुछ दे हन मैं क्थोर शबद बोलदा हां की मेरे कोल मौका है आओ अज तो सावदान रहिए कुझ लोग पुछ दे हन मैं आत्मिक गोलिया चलाऊंदा हां जिसनाल दूजयानू नुगसान पहुंचदा है की मैं सवरक जा सकदा हां आज तो ही सावदान रहू आज तो आओ असी गोलियानू खुश्खबरी दे बीजा विच बदलिये सानू दूसरे अविच जीवन दे कई सोवने बीज बीजने चाहिदे हन आओ असी एक कुरिंथियान दी किताब अध्याय दास वचन इक कुत्ते जाए हे प्रावो मैं नहीं चाहूंदा जो तुसी इस तो अंजान रहो जदो उसने कहा मैं नहीं चाहूंदा जो तुसी इस तो अंजान रहो तक ही इस दा मतलब इन नहीं है कि सानू इस तत्थनू जानना चाहिदा है प्रावो अते पैनू तो हनू इस जरूर पता होना चाहिदा है 25 अड़े पे ओ दादे बदल दे हेट सन अते उस सब्वे समुंदर दे विचो दी लंग गए अते सब्ना नू उस बदल अते उस समुंदर विच मूसा दा बपतिस्मा मिले आ सब्ना ने एकको आतमग पोजन खादा अते सबना ने इकको आतमक जल पीता, क्यों जो उना ने उस आतमक पत्थर तो जल पीता, जहड़ा उना दे मगर मगर चल लदा सी, अते ओ पत्थर मसी सी, परंतु परमेशुर उना विचो बाहलया नाल परसन नहीं सी, जरूर कोई कारण होवेगा कि परमेश्वर खुश नही होए, परमेश्वर खुश क्यों नहीं होए, ए उना दे शब्दा दे कारंसी की परमेश्वर ने उना नू कनान विच प्रवेश होन नहीं दिता, बारा जासु सान विचो केवल यहोश्वा आते कालेभन जो परमेश्वर दे पक विच खड़े होए आते उना दे वचना परमेश्वर सानू दुद्ध अते शहद वगणवाले उस देश विच ले जानगे, उस देश दे लोकां तो ना डरो क्योंकि उस साड़ी रोटी होनगे, उना दी सुरख्या खतम हो गई है ते परमेश्वर साड़े नालहन, असी हुन चड़ के उस देश नू अपना कर ले क्योंकि बेशक साड़े विच अजहा करंदी शक्ती है, उना ने अजहे शबद बोले जिना तो ताकत मिली, पर बाकी दास ने की कहा, नहीं, तुसी नहीं समझा दे कि ओ किन्ने वड़े हन, असी अपनिया नजरा विच उना दे सामने टिड़े वरगे लगदे सी, अते असी उना नू ओही लगदे सी, असी जमीन ते कबजा नहीं कर सकदे, यह असंभव है, इस तरह बाकी जासूसान ने डर दिया गोलिया फैला देतिया, लोक इस तो प्रबावित होये, इसले ही परमेश्वर ने कहा, तो हड़े विचो कोई वी कनान विच नहीं जावेगा, सारे अपने दुश्वना तो मारे जान दी तुलना विच ज्यादा लोक अपनी जीब कारण मार गए, जंगल दे इतिहास नू देख दे होये, ओ परमेश्वर न नजरा विच किवे सी, परमेश्वरो ना तो खुश नहीं होये, दिन दे अंत विच सौन तो पहला, जदो असी प् अज मैंनू वदेरे कोमल अते सहायक शबद कहिने चाहिदे हन, मैंनू होर सबर करना चाहिदा सी, मैंनू होर चंगा होना चाहिदा सी, मैंनू होर होसला देना चाहिदा सी, होना चाहिदा सी ज्यादा है, अजिहे विचारा नाल पर्या एक दिन बिताओन दी बजाए, सानू पिता आते माता दी इच्छा नुसार खुश खब्री दे बीज बीजने चाहिदे हन। जहडे लोग पिता परमेश्वर आते माता परमेश्वर उत्ते विश्वास करदे हन। ओ असल विच वखरे हन। ओ सवर्ग दूता वान लगदे हन। साड़े सी योन विच अजहियां बहुत सारी खबरां आ रहियां हन। मुश्किल हालाता विच्वी सानू परमेश्वर्दे वचननू सुनना चाहिदा है या ते खुश या ते शुकर गुजार रहिना चाहिदा है। कि इस तर्तियुते कोई है जिसकोल तंगी नहीं है। कि हुन्दा है। असी सदीपक सवर्ग दे राज विच प्रवेश करांगे जित्थे ना तम मौत होवेगी जा ना ही सोग होवेगा। जदो वी असी इस बारे सोच दे हां असी ताकतवर, खुशी महसूस कर दे हां अते शुकर गुजारी नाल परे जान दे हां। अजिहिया स्थितियां विच जित्थे लोका नू नीच नजरनाल देख्या जानदा है, सब तो अंदरो ही अंदर गुसा उबलदा रहिंदा है। हाला के प्रमेश्वर सानू सिखाऊंदे हां, क्रोध करन विच तीरे रहो, तीरज रखो। जदो साधियां पावनावा हिलद्यान हो या सोड़े दी बोतल वाम बाहर आजान दिया हां, तो वो बे काबू हो जान दिया हां। इस दी बजाए, प्रमेश्वर दी संतान दे रूप विच सानू आतम संजमी होना चाहिदा है, अते अपने आप तो पुछना चाहिदा है, इस पल मैनू खुश खबरी ले किस तरह दा बीज बीजना चाहिदा है। जे तुसी इस तरह सोच दे हो, तब प्रमेश्वर खुश होनगे। यहोश्वा आते कालेव ने की कहा, दस जासू सान दिया गल्ला ना सुणो। की साड़े प्रमेश्वर ने लाल सागर नू नहीं वंडेया, अते मिसर दे राजा फिरून दे गोड़े नहीं टिकवाए। प्रमेश्वर साड़ी मदद कर रहे हां। की असी दिन विच बदल दे खंबे आते रात विच आग दे खंबे नल साड़ी अगवाई करनवाले परमेश्वर दे अलो के कमानू नहीं देख रहे हां। यहोश्वा आते कालेव ने जीवन दे बीज बीजे। हाला के आत्मिक तौर ते लोकानू पहला ही गोली मार देती गई सी। इसले लोक उस रात एक हिंदे होए जोर्नाल रोए पला हुंदा क्यासी मिसर विच मार जान दे। परमेश्वर सानू मरन देन लेई इस जंगल विच क्यो ले आए। की तौहनू लगदा है कि परमेश्वर उना दिया गल्ला सुनके खुश होए। 400 साला तो वद साला तक उचीक दे रहे किरपा करके सानू इस गुलामी दी जिंदगी तो आजाद करू। परमेश्वर ने पीडी दर पीडी ने उना दिया प्राथनावा सुनिया अते उना नू मिसरतो काड़ के वादे दी तर्ती विच ले आए। जिस विच दोद अते शहद दी तारा वगगदी सी। हालाके इस परकिर्याविच उना ने अपने शब्दा कारण उना सारियां आशीशानू गुआ देता। की इसलेई बाइबल नहीं केंदी की जीब हर किसम्दी बुराईदी जड़ है। जेकर गलत तांगनाल वर्ती जान्दी है ता अजेहा ही हुन्दा है। मनुख जो बीजदा है ओही वड़ेगा रहन शब्दा दे बहुत सारे आरत हन। पर सब तो मत्व पूरन गल ए है के शबद जो साड़े मुहों निकल दे हन। ओ कदेवी गोलिया नहीं होनियां चाही दियां। दूसरेया नू नुखसान पहुंचाओन वालियां गोलियां चलाओन दी बजाए खसानू अजेहे परग्टावे सांजे करने चाही देहन जो आत्मावान नू बचा सकदेहन अते हिम्मत दे सकदेहन। इसलई एक कुरिंथियान अध्याए दास विच असी ओना चीजां दी एक सूची लब सकदेहां जो परमेशवर नू खुश नहीं कर दियां। वचन सत्त अते ना तुसी मूर्ती पूजक होवो जिवे ओना विचो कई को होय सन। जिस परकार लिखया होया है जो ओ लोग खान पीन बैठे अते हसन खेड़न नू उठे अते ना सी हराम कारी करिये जिवे ओना विचो कईयाने कीती अते एक को दिन विच तेई हजार जन्यादे सत्थर लथे अते ना सी प्रबनू परताये जिवे ओना विचो कईयाने परता आसी बुडबुड है जो आसी अपनी जीवनाल करदे हां अते नास करन वाले तो नास होए सो ए गल्ला ओना उत्ते नसिहत देले होईयां अते सानू मत देनले लिखिया होईयां हन जिना उत्ते जुगगा दे अन्त आन पहुंचे हन गल कादी जो कोई अपने आपनू खलोता होया समझदा है सो सुचेत रहे पई किते डिग ना पवे वक्खो वक्ख हालाता दा साहमना करदे होई असी अक्सर परमेशवर्दे इस वचननू पुल जान दे हां एहना वचनानू पुल के जदो असी शामनू कार वापस आऊंदे हां अते अपने रोजाना दे कमा बारे सोच दे हां ता असी सोच दे हां अज की में आत्मावाननू बचाओन ले काम करन दी बजाए ज़्यादा गोलिया नहीं चलाई हां जेकर असी इसनू महसूस कर दे हां ता असी अगले दिन उनानू कटा सक दे हां जब पूरी तरह खतम कर सक दे हां इस तरह सानू परमेशवर्दे अंदर पक्तीदा अब्यास करना चाहिदा है मैं उना शब्दा बारेक लेक सांजा करना चाहांगा जो आज दे उकदेश लेई बहुत तुकवा है मैं इसनू तुहाड़े लेई पढ़ांगा जदो तुसी कहिंदे हो ए मुश्किल है ता इह होर भी मुशिकल हो जानदा है जदो तुसी कहिंदे हो ए असंभव है ता संभव चीजावी असंभव हो जान दिया हन जदो तुसी कहिंदे हो ए अखा है ता इह होर ज्यादा अखा हो जानदा है जदो तुसी कहिंदे हो मैं मर रहा हां सिर्फ दर्दनाक चीजावापर दिया हन हालाके जदो तुसी कहिंदे हो सब ठीक हो जाएगा सब कुछ ठीक हो जानदा है जदो तुसी कहिंदे हो, मैं खुश हां ता खुशाल कटनावा हुँन दिया हन। जदो हार पकी लगे फिर भी जित दी गल करो, तुहाडे को ल स्प्रशिट तौर ते कमी होवे फिर भी बहुताद दी गल करो। जिवे तुसी कहोगे उसे तरह ही होवेगा, क्योंकि हां, मैं ठक गया हां, ता सब कुझ होर मुश्किल हो जान्दा है, साधी खुश्खबरी ते वी ए गल लागू हुन्दी है, वा, खुश्खबरी दा कम मैंनू बहुत उत्षायत करदा है, सवरग विच मेरा इनाम किन्ना वड़ा होवेगा, कुझ लोग इस बारे गल करदे ह हां, क्यों किन्ने ठक होए हां, अजेहे होर लोग वी हां, जो कहिंदे हां, क्यों किन्ने खुश हां, कि असी पिता जीदे आउन वाले दिन दे नेड़े नहीं आ रहे हां, जदो सारी दुनिया विच खुश्खबरी दा परचार कीता जावेगा, ता अन तावेगा, खुशी नाल कम कर दे हन, पहला, मैं संखेप विच यहोश्वादी कहानी संजा किती, जिस नाल परमेश्वर ने वादा किता सी, मैं तुहाड़ी मदद करांगा, साड़ी खुश्खबरी विच कौन मदद कर रहा है, सवर्गी माता ने कहा, कि तुसी नहीं जान दे कि ए पर परमेश्वर दा कम है, जेकर तुसी परमेश्वर्दी अगवाईदा पालना कर दे हो, ता एक खुश्खबरी जरूर कम करेगी, एक कदेविया सफल नहीं होवेगी, तुसी इनना क्यों सोच दे हो जिवे खुश्खबरी कम नहीं करेगी, राजा नभूकद नसर्दा उदा उसने सोचया कि उसने देश्ट दे राज कीता, पर की परमेश्वर ने उसनु सात सालादे अर्से विच सचयाई दा ग्यान नहीं दिता, असल विच सारिया चीजा नू कौन संचालित करदा है, जदो उसने महसूस कीता कि परमेश्वर सब कुछ नियंतरित कर दे हन, तक की परमेश्वर ने उना दे दिल नू वापस मनुख दे दिल विच नहीं बदलेया, इसे लए राजा नबूख्द नसर ने परमेश्वर दी स्तुति कीती, सारिया चीजा परमेश्वर द्वारा नियंतरित कीतीया जान दिया हन, जिस विच कौमा दे उबार अते पतन दे नाल मनुखी जीवन भी शामिल है, इस तरह की उसने ये नहीं खोजया कि सारिया चीजा विच परमेश्वर दी लुकी होई योजना है, इसलिए सानु याद रखना चाहिदा है कि जदो 3500 साल पहला इसराइली मिसर तो बाहर आया सी, ता यहोश्वा ते कालेवनन चढ़ के 20 साल जा इस तो वद उमर दा कोई वी व्यक्ति कनान विच प्रवेश नहीं कर सक्या सी, सब तो वड़ा कारण उना दे शब्दा दा कारण सी, आओ इसनू त्यान विच रखिये याते हमेशा चमकदार पाखनू वेखिये, कि ऐसी वरत्मान विच वो उस परकिर्या विच नहीं ह जिथे परमेश्वर साड़ी सबरक्दे राजवा लगवाई का रहे हन। इस गलते विचार करो कि जदो साड़े चंगे कमा बारे साड़े गवांदियानू पता लगएगा, तो वो इसनू दूजया नाल सांजा करंगे, जिसनाल वो कहिंगे, ओ ओ ओ चार्चाफ गौड विच जान दे हन, की मैनू उस चार्च विच नहीं जाना चाहिदा, पावे म चार्चाफ गौड दे दस लोकानू वी मिला, तो उना सार्या विच सवर्गदूत वर्गा सुबा है, ओ उनानू की सिखाऊंदे हन, जो उनानू सुन्दर बढ़ाउंदा है, जदो ओ आऊंदे हन, तो उनानू पिता दिया सिख्यावां द्यालू, अते माता दिया सिख्या हाँ, फिर जदो तुसी कार विच एक सदारन सटू बना रहे हो वो, तद तुसी इसनू खुश्खबरी ले कार सकोगे, फिर जो तुसी बीज दे हो, उसले ही परमेश्वर किवे प्रती किरया देंगे, तुसी जो बीजोगे, ओ ही वड़ोगे, एक पती एक रेस्टोरेंट विच जाके दुफिर दे खाने ले स्टू दा आर्डर दे सकदा है, अते उसनू अपनी पतनी द्वारा बनाये गए स्टू दी तुलना विच ओ बेस्वाद लग सकदा है, ओ सोच सकदा है, जदो मेरा खाना खतम हो जावेगा, ता आज मैनू फुल खरीद के अपनी पतनी तनवाद करना चाहिदा है। इस समय की मैंनू गोली चलाउनी चाहिदी है जा खुश्खब्रीदा बीज बीजना चाहिदा है। क्योंकि ये हर पल हुन्दा है तद जे असी हर समय प्रमेश्वर नू याद कर दे हां यहोश्वाते काले वांग कम कर दे हां। तां असी निश्चित तोर तिसका रात्मक नतीजे देखांगे प्रमेश्वर कदे वी बेकार नहीं होन देंगे। आओ असी एक समय दी किताब अध्याय स्तारा वचन इकत्ती उत्ते जाईए। जदो इस्राइली गोलियत दे विरुद लडाई कर रहां सी ता सारे सिपाही उस्तो कबरा गैसी। उना दा मनोबल नीवां सी ते गोलियत दे परमेश्वर बारे लापरवाही नाल बोलन दे बावजूद कोई वी उस्ते विरुद खड़ा नहीं होया। आओ वचन इकत्ती वेखिये। अते जाओ गल्ला जो दाओद ने आखिया सन सुनिया गईया ता उनने शाओल कोल उना दी खबर दिती अते उसने उनू साद कलेया। तद दाओद ने शाओल नू आखिया उस मनुख करके किसे दा मन ना कबरे। तो हाड़ा दास जावेगा अते उस फ्लिस्ती नाल लड़ेगा। तद शाओल ने दाओद नू आखिया तू उस फ्लिस्ती दा सहमना करन अते उदे नाल लड़न जोगा नहीं है क्यों जो तू मुंड़ा ही है अते उ न्यान पुणे तो ही जोदा है। तद दाओद ने शाओल नू उतर दिता तो हाड़ा दास अपने प्योदिया पेड़ा दी राखी करदा सी अते जा एक शेर अते एक रिच आया अते जड़ विचो एक बच्चा ले गया। तो हाड़े दास ने शेर अते रिच दोहा नू जिन्दोन मुकाया सो ए असुन्ती फ्लिस्ती उना विचो एक वरगा होवेगा जो जिऊंदे पर्मेशोर दे दलानू लज्यावान कर रहा है। फिर दाउद ने एवी आख्या जिस यहोवाहने मैनू शेर दे पंजेते रिच दे पंजेतों चुड़ाया है ओहो ही मैनू उस फ्लिस्ती दे हत्थों चुड़ावेगा। क्योंकि दाउद ने विश्वास नाल शबद कहे सी इसलिए राजा शाउल ने उसनू गोल्यत नाल लड़न दी इजाज़त दिती जिस नाल की तजर्वेकार योदेवी डर नाल कम दे सी दाउद ने गोल्यत नू की कहा। मैं सर्व शक्ती मान परमेश्वर दे नामनाल तेरे विरुद्धोंदा हां। ए कहे के उसने एक पथर उस दे मत्थे ते मारेया। पथर थोड़ा जेहा तिर्छा हो सकदा सी पर स्वर्गदूता ने इसनू सिधा उस दे मत्थे ते मारेया। की परमेश्वर ने पथर नू ठीक उसे था ते नहीं लगण दिता जित्थे उसनू लगणा चाहिदा सी। इस तो इलावा जदू यहोश्वा ने एक हिंदे होए बीज बीजया उस आड़ी रोटी होणगे तक ही उसने यरी होदे सारे वासिया नू नशट नहीं कीता। दाउद ने कहा मैं सर्बशक्तिमान परमेश्वर दे नाम ते तुहाड़े विरुद आया हां जिस नाल परमेश्वर अते गोलित विचकार टकरा शुरू हो गया। ए दाउद नहीं सी जो जित्या सी उस लड़ाई विच कौन जित सक्दा सी उसने ये नहीं कहा मैं दाउद तेरे विरुद आया हां पर कहा मैं सर्बशक्तिमान परमेश्वर दे नाम नाल तेरे विरुद आया हां ए नौजवान मुंडा परमेश्वर दिया नजरा विच किन पर दाउद दे विश्वास दे एहन वचना ने ही परमेश्वर नुँ खोश आते प्रेरित कीता क्योंकि गोल्यत वी परमेश्वर दी रचना सी इसले यो कदे वी परमेश्वर दी पूरन शक्ती दे विरुद खणहा नहीं हो सक्दा सी आखरकार इसे कले ब्याननाल इसराइल नुँ बचाया गया अते इस शांदार नतीजा सामने आया रोमिया अध्याए 15 दी किताब विच परमेश्वर ने सानु सिखाया है कि क्योंकि जो कुछ अग्गे लिख्या गया सो साधी सिख्या दे ले लिख्या गया इतिहास नु देख दे होए सानु एक बुद्धी मान चोन करनी चाहिदी है कि असी खुश्खब्री दे बीज भी जांगे जा मनुखा नु तबाह करन वालिया गोलिया चिलावांगे कि सानु इस्तत ते विचार नहीं करना चाहिदा है कि साधिया थोड़े चिर्दिया चोना किवे सदीपक कालनु परभावित कर सकदे हन आओ असी मत्ती दी किताब बारा नाल जारी रखिये आओ अध्याए बारा वचन चोनती उते एक नजर पाईए हे सपादे बचेयो तुसी बुरे होके चंगिया गल्ला किकुर कर सकदे हो क्योंकि जो मन विच परया होया है उहो मू उते आउंदा है पला मनुख पले खजाने विचो पलिया गल्ला कड़दा है अते बुरा मनुख बुरे खजाने विचो बुरिया गल्ला कड़दा है पर मैं तो हनु अखदा हाँ पई मनुख हर एक अकारत गल जो बोलन न्याओंदे दिन ओदा हिसाब देंगे इसलिए जो तो अपनिया गल्ला तो तर्मियते अपनिया गल्ला तो दोशी ठेराया जाएगा इत्थेदे वचनानाल सानु की करना चाहिदा है परमेशवर्दी किर्पानाल खुश्खबरीदा परचार पूरे संसार विच कीता जा रहा है फिर सानु उस नयांदी त्यारी करन दी लोड है इस्राइलिया ने मिसर उत्ते आईयां दस बिपतावान नो देखया अते लाल समुंदर दे चमतकारदा अनुपव कीता उनना ने सवरग तो उत्रिया मन वी खादा ओ सारे चमतकारां दा नुपव करन तो बाद वी ओ प्रमेश्वर्दी शक्ती नुँ पुल गए एसी युग विच सानु इस तत्थनु कदे नहीं पुलना चाहिदा कि परमेश्वर हमेशा सडे नालहन सानु हर हालत विच परमेश्वर प्रती शुकर गुजारी दे शबद, दूजयानु लाब पहुंचाओन वाले शबद अते परमेश्वर्दी मुएमा करन वाले शबद बोलना कदे नहीं पुलना चाहिदा परमेश्वर ने कहा के सानू नियादे दिन साड़े द्वारा बोले गए हर शबद्दा लेखा देना पवेगा इसलिए सानू हर एक शबद्दनू वाद महत्व देना चाहिदा है आओ असी शदर्क मेशा कते अबेदनेगू बारेवी सोचिये जिनाने परमेश्वर दे नेमादा पालन कर लेए किसे मूर्ती अग्ये मत्था नहीं टेक या अग दी पठी दे सामने जिसनू आम नलो सत गुना ज्यादा गरम किता गया सी उन्हाने कहा है महाराज असी सोने दी मूर्ती दी पूजा नहीं करांगे पावे असी इसकरके मर जाएए तावी असी अजिहा नहीं करांगे उन्हा दे शब्दानू सोनन तो बाद परमेश्वर ने उन्हानू सवरग तो कीवे देख्या होवेगा इननी प्यानक स्थिती दे सामने वी उनने आख नहीं चपकाई उनने किहा जेकर सनु बल्दी आगविच सोट दिता जान्दा है तावी साड़ा परमेश्वर सनु इस्तो बचावेगा पावे परमेश्वर को लजेहा ना करन्दा कारन होवे तवी असी मूरत दी पूजा नहीं करांगे परमेश्वर उनना तो परसन होए इसलिए जदो उनननु अग दी पठी विच सुट्या गया ता उनना दे सिर्दा एकवाल भी नहीं सरया राजा बहुत हैरान होया आते उसने उनननु बाहर बुलाया पर ओ अजेहे नहीं दिखे जिवे ओ अग विच गयवी होन सारे लोकों होन तो आओ असी अपने करा विच अपने रोजाना जीवन विच अपने गौडिया विचकार अते समाज विच खुश्खब्री लेई कई वचन बीजिये तनवाद दे वचन, विश्वास दे वचन, प्रमेश्वर्दी मुहमा करन वाले वचन अजिहा करन द्वारा आओ साड़े बुलानू सारे लोकानू इपरचार करन लेई साधन बढाये कि मुसीहान सांग होंग अते नवी यरूशलम सवर्गी माता दियां सिख्ख्यावा किन्या महान हन इस तरह आओ असी बहुत सारे सुन्दर फल पैदा करिए आज तो जदो तुसी कारजान दे हो ते तुहाड़े पती ज़ा पतनी कहिंदे हन कि ओ मुश्किल समा बिता रहे हन तक किरपा करके उननू दिलासा देओ ए करना कि ए मुश्किल है सिरफ चीजानू होर ज्यादा मुश्किल बढ़ाउंदा है आज तो आओ अपने परिवार विच गल करंदे तरीके नू बदलिये मैं थक गया हाँ पहिंदी बजाए आओ असी कहिए कि मैं अपने परिवार लई उर्जा नाल पर पूर हाँ जेकर कोई है जो हमेशा कहिंदा है मैं ये नहीं कर सकदा ताओ ओना शब्दानू मैं अजहा क्यों नहीं कर सकदा ये सिरफ एक परकिर्या है विच बदलिये परमेश्वर ने संसार्दी रचना इसलिए कीती है कि सारे शबद उसे तरह पूरे होनजी में ओ कहे जान दे हन क्योंकि परमेश्वर ने अपने वचनाना अलकाश तर्तियते सारियां चीजानू बढ़ाया है इसलिए सानू ओना वचनानू त्यानना चुनना चाहिदा है जो असी बोल दे हां कि ये शबद कुछ खास नतीजे पैदा नहीं कर दे ए ना किरना वितर है कि कुछ मुश्किल है क्योंकि तुसी जो बीजोगे ओही वड़ोगे जो लोग कहिंदे हन कि ये आउखा है वो अगले दिन कहिंगे कि ये होर वी आउखा है ए इसलिए है क्योंकि हालात ओना दे शबदा अनूसार बढ़ाये गए हन इसलिए आओ असी प्रमेश्वर्दे वचनानू हलके विच ना लेए नुक जो बीजदा है ओही वड़दा है आते यिसु मसीदे वचनानू हमेशा त्यान विच रखो जिवे मैं तुहाडे नाल प्यार कीता है उससे तरह तुसी एक दूजे नू प्यार करो की साड़ा प्विख किसे परी कहाणी नालो हजारा गुणा ज्यादा शांदार नहीं है की परमेश्वर्णे सानू पहला ही सवरग विच शाही जाजग्दे अहुदे लेई नियूकत नहीं कीता है असी एक जही आदपुत दुनिया विच जा रहे हां फिर भी असी इस तर्तीदिया मामूली गल्ला करके सब कुछ पुल जान दे हां परमेश्वर सिर्फ चार दिना विच इस्राइलियानू कनान विच प्रवेश करन दे सक्दे सी हाला के 40 साला तक जंगल विच ओना दी अगवाई करना परमेश्वर्दी इच्छा रही होवेगी सानू ये सबक सिखाओं लेई परमेश्वर्दी डूंगी इच्छा सी कि जैसी अजहे शबद बोल दे हां जिवे उनने 3500 साल पहला बोले सी ता नतीजा की होवेगा ये सोच दे होए अज मैवी जो मैं आज कहनदा हां ओखुश खबरी लेहां आओ असी अक्सर तुसी एक कर सकदे हो वरगे विश्वाश योग शबदा दी वर्तों करिए पर पूर उत्शाह देए जित्थे जरूरत होवे तद दिलासा परदान करो अते जित्थे इस दी लोड होवे उत्थे समरतन दे शबद कहिए मैंनो आस है कि साड़े सारे सीयोन परिवार्दे सारे मेंबर रजहा करंदे योग होंगे किरपा करके याद रखो कि साड़े द्वारा हो लिया गया हर एक शबद उस दिन बीजया गया खुश्खब्रीदा बीज है जदो असी इसनू बीज दे हां तासी ये नहीं जान सकदे कि एक कदों खिड़ेगा पर बीज बीजन दा कम मतव पूरन है इस संसार विच बहुत सारे जंगली बीज बीजे जान दे हन मैं तुहनू हर संभव कोशिश करन ले कहन दा हां ता जो परमेशवर दे वचना दे होर सच्चे बीज बीजे जासकन अते असी हमेशा मजबूत बड़े रहिए कि तुहनू यसाया अध्याए इकताली विच परमेशवर दा वचन याद है मैं तुहाड़ी मदद करांगा कि परमेशवर ने इस गल उत्ते जोर नहीं दिता उन्हान ने किहा मैं पक्का तुहाड़ी मदद करांगा उन्हान ने वादा किता कि ओ निश्चित रूप नाल साड़ी मदद करंगे जिवे कि असी परमेशवर दे हौसले नाल परे सवरग दे राजदी यात्रा ते हाँ तहाँ असी सारे हिम्मत रखिये इत्यान विच रख दे होए कि उस अड़े परमेशवर हन जो खुश्खबरीदी अगवाई कर दे हन ए आस कर दे होए कि अज़दा दिन तुहाड़े ले इकाशीशित सबत होवेगा मैं अज़दे उपदेशनू समापत करना चाहांगा तो हड़ा बहुत बहुत तन्वाद